ओम शांति। आज हम सुनेंगे सतयुग के बारे में। वहाँ पे क्या होगा और कैसे होगा, आइए सुनते हैं। सतयुग में पेड़ पौधों के आवाज़ और पक्षियों की चहचहाट से सुबह उठा करेंगे। अभी के समय हम सभी सुबह उठने के लिए अलार्म का यूज़ करते हैं, जो कि हमें सुबह सुबह बज के और हमें उठाता है। लेकिन सतयुग में ऐसा नहीं होगा। वहाँ पे पेड़ पौधों की बनावट, उसके पत्तों की बनावट ऐसी होगी जिसके हवा चलने पे आवाज़ से ही हम उठा करेंगे और पक्षियों की चहचहाट से उठेंगे। वहाँ नेचुरल फल भिन्न भिन्न रसना के होंगे। वो फल इतने ज़्यादा रसीले होंगे कि आप जैसा सोचोगे वैसा रस आएगा उसमें से। सतयुग में छप्पन प्रकार के भोग बना करेंगे। वहाँ सभी कार्य संकल्प शक्ति से सिद्ध हो जाएँगे। जैसे कि अभी कोई हमें कार्य करना है और हम वहाँ पे सिर्फ संकल्प करेंगे सतयुग में और वो कार्य सफल हो जाएगा। वहाँ पे इतनी ज़्यादा पावर होगी संकल्पों में। वहाँ पुष्पक विमान होंगे जो हमारे संकल्प से चलेंगे। जैसे हम पहुँचना चाहते हैं किसी लोकेशन पे तो हम बस सोचेंगे और वो विमान वहाँ पे पहुँचा देगा, वो आवाज़ से भी तेज़ होगा। वहाँ सोने और हीरो की लाइट से महल जगमगाएँगे। सतयुग में सोने के बड़े बड़े महल हुआ करेंगे। सतयुग में खेल खेल में पढ़ाई होगी। जैसे कि यहाँ पे अभी पढ़ाई का बोझ बच्चों को बहुत ज़्यादा महसूस हुआ होता है, लेकिन सतयुग में ऐसा कुछ नहीं होगा। वहाँ पे जो भी पढ़ाई कराएँगे सब खेल खेल में हो जाया करेगी। वहाँ पढ़ाई का बोझ महसूस नहीं होगा। ये स्पेशली बच्चों के लिए वहाँ पे बिल्कुल भी बोझ महसूस नहीं होगा पढ़ाई का। वहाँ बड़े बड़े बैग और ढेर सारे बुक्स नहीं होंगे। सतयुग में नाटक शालाएँ होंगे। जैसे कि नाटक सिखाया करेंगे, नाटक देखा करेंगे, वहाँ पे सभी नाटक सीखा करेंगे और बहुत ज़्यादा नाटक करने वाली शालाएँ होंगी वहाँ पे। वहाँ संगीत कला होगी। जैसे कि सब्जेक्ट होते हैं यहाँ पे हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, ऐसे ही वहाँ पे पढ़ाई के तरह ये भी एक सब्जेक्ट के तौर पे होंगे। जो संगीत कला होगी, नाटक शालाएँ होंगे, चित्रकला होंगे और वहाँ पे सभी लोग छोटे बड़े आर्टिस्ट होंगे जो चित्रकला करते होंगे। स्कूल कॉलेज नहीं होगा, वहाँ पे स्कूल कॉलेज भी नहीं होंगे। वहाँ परीक्षाएँ नहीं होंगी। ये सही है, परीक्षाएँ भी नहीं होंगी। बच्चे परेशान रहते हैं कि परीक्षाएँ होती हैं, लेकिन सतयुग में ऐसा कुछ भी नहीं होगा। वहाँ स्कूल ड्रेस नहीं होगा, लेकिन रेशम के रंग बिरंगे कपड़े आदि होंगे। हमारी भाषा हिंदी होगी, जो अभी यहाँ पे हमारी भाषा भी अभी नेशनलिटी नहीं दी गई है। सतयुग में हमारी भाषा हिंदी होगी। सतयुग में मुख्य सब्जेक्ट चित्रकला होगी। वहाँ पे सबसे मुख्य सब्जेक्ट चित्रकला होगी। अच्छा, ओम शांति।